आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है? Identify the type of disaster and describe the effects of the same in brief. तो मेरे पास एक टाइप ऑफ disaster दे रखा है Theft, और मुझे बताना है किस टाइप का disaster है और इसके क्या इफेक्ट्स मुझे देखने को मिलते हैं। तो पहले इसका टाइप देख लेते हैं। तो Theft का मतलब होता है चोरियाँ। तो चोरी हो रही है तो ये तो ऑब्वियसली मैन मेड disaster हुआ, नेचुरली तो होती नहीं है। तो ये हो गया एक मैन मेड disaster. अगर मैं इसको मैन मेड disaster के अंदर सब कैटेगरी देने की कोशिश करूँ तो मैं इसको बोलूँगा इंटेंशनल disaster. इंटेंशनल, अब इंटेंशनल का मतलब क्या है कि जानबूझ के किया गया। दूसरा टाइप होता है अनइंटेंशनल, जो कि जानबूझ के ना किया जाए, पर हमें पता है चोरी गलती से नहीं होती, चोरी जानबूझ के की गई होती है, राइट। तो ये इंटेंशनल disaster बन गया। अब इसके कारण इफेक्ट्स देख लेते हैं। इसके इफेक्ट्स क्या होते हैं। सबसे पहला और basic लॉस तो ये है कि economic loss to the person who suffered theft, मतलब जिस बंदे के यहाँ चोरी हुई है उसको इकोनॉमिक लॉस हुआ, राइट। उसके पैसे, उसकी ज्वेलरी वगैरह लेके अगर चोर गया है तो ऑब्वियसली उसको इकोनॉमिक लॉस हुआ। सेकंड, कई सारी केसेस में अगर ये चोरी ज़्यादा है, मान लो उस बंदे ने अपनी बच्चों की पढ़ाई के लिए अपने पूरे सालों से कुछ पैसा जमा रखा हुआ है, है ना, उसके कोई बहुत ख़ानदानी ज्वेलरी वगैरह है, अगर वो सब लॉस हो जाते हैं तो कई बार क्या होता है, इमोशनल ट्रॉमा से भी वो बंदा सफ़र कर सकता है, ठीक है, इमोशनली बेचारा परेशान हो सकता है, टूट सकता है, ठीक है। और थर्ड है कि in some cases loss of lives. कई बार क्या होता है, चोर वगैरह गन्स लेके आते हैं या फिर अपनी जो है नाइफ्स या चाकू वगैरह लेके आते हैं, तो उस केस में कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वो लोग मार देते हैं जिनके यहाँ वो चोरी करने आते हैं। तो जिन लोगों के यहाँ चोरी हुई, कभी-कभी वहाँ पे, अ, जो उस जगह पे रहने वाले लोग थे उनमें से किसी की डेथ भी हो जाती है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन अब सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।